प्रदेश के परिषदीय उच्च प्राथमिक स्कूलों में इस समय इकतालीस हज़ार पद खाली हैं, आप लोग जानते होंगे, जिस पर 29 दिसंबर 2023 को उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से एक प्रमोशन लिस्ट जारी की गई थी, जिस पर प्राइमरी से उच्च प्राथमिक में प्रमोशन होना है। और जो बीएड छात्र हैं इसका काफ़ी विरोध कर रहे हैं। बीएड छात्रों का कहना है कि यहाँ पर 50 परसेंट जो सीटें हैं उच्च प्राथमिक में वो प्रमोशन से भरी जानी चाहिए और 50 परसेंट सीटें डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के थ्रू भरी जानी चाहिए। इसी मामले को लेकर के अब छात्रों की पूरी प्लानिंग हो चुकी है। और आपको बता दें, बेसिक शिक्षा नियमावली को संशोधन करने के लिए याचिका लिखवाई जा चुकी है। कल अखिलेश यादव की टीम द्वारा जो सीनियर एडवोकेट हैं उनको याचिका लिखवा दी गई है। याचिका का काम पूरा हो चुका है। सामने स्क्रीन पर आप लोग याचिका लिखवाने संबंधित वीडियो देख भी सकते हैं। अभी आपको पूरा वीडियो में इसी वीडियो में आपको आगे दिखाऊंगा, ठीक है। तो ये इनकी एक विशेष याचिका लगने वाली है जल्द इसी हफ्ते हाई कोर्ट में। और आपको बता दें कि ये जो समय चल रहा है बहुत ही एक तरीके से आप लोगों के लिए संवेदनशील समय है, क्योंकि अगर प्रमोशन हो जाता है तो जाहिर सी बात है जो भी सीटें इस समय उच्च प्राथमिक विद्यालयों में खाली हैं ये भर जाएंगी। उसके बाद फिर जल्दी से सीटें आपको देखने को नहीं मिलेगी, यानी भर्ती का सपना एक तरीके से छोड़ ही दें। तो काफ़ी महत्वपूर्ण समय चल रहा है। इसमें आप सभी लोग जो बीएड छात्र हैं, जो उच्च प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए प्रयासरत हैं, आपको एक मंच पर आना होगा और संयुक्त रूप से मिलकर के प्रयास करना होगा। उच्च प्राथमिक में प्रमोशन को लेकर के कल एक याचिका लगी थी, जिस पर माननीय जज साहब का काफ़ी कड़ा रुख देखने को मिला। जज साहब ने साफ तौर पर कहा कि जो प्रमोशन हो रहा है उसमें आप लोग ये एफिडेविट के माध्यम से बताइए कि जो प्रमोशन आप कर रहे हैं उसमें किन शिक्षकों पर टेट लागू कर रहे हैं, किन शिक्षकों पर टेट लागू नहीं कर रहे हैं। तो इस पर सरकार से जवाब मांगा गया है। सरकार के अधिवक्ता ने साफ तौर पर कहा है कि जब तक मामला कोर्ट से निस्तारित नहीं हो जाता तब तक हम प्रमोशन की प्रक्रिया को आगे नहीं बढ़ाएंगे। तो कहीं ना कहीं हमें आधी जीत दिखाई हुई दे रही है। अब जो आधी जीत है वो बाकी है नियमावली संशोधन को लेकर के। तो इसी को लेकर के याचिका जल्द ही कोर्ट में डलने वाली है। याचिका संबंधी काम पूरा हो चुका है। बाकी डिटेल्स जो जानकारी आपको अखिलेश यादव जी देंगे, आप लोग इनको समझिए और इनके उनको सपोर्ट कीजिए। आप अगर इनको सपोर्ट करना चाहते हैं आर्थिक तौर पर तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा ग्रुप का, वहाँ पर जुड़ जाइए। साथ में फ़ोनपे Google Pay के भी नंबर आपको मिल जाएंगे, सामने स्क्रीन पर दिख रहे होंगे। आप लोग इनसे जुड़ करके सपोर्ट कर सकते हैं। अब देखिए आप अखिलेश यादव जी का ये वीडियो।
साथियों नमस्कार, मैं अखिलेश यादव उत्तर प्रदेश के उन तमाम भाई बहनों का तहे दिल से स्वागत, अभिनंदन और वंदन करता हूं जो बीएड उच्च प्राथमिक टेट पास हैं। आज पूरे उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा प्रमोशन प्रक्रिया जितनी तेज़ी के साथ चल रहा था उस पर विराम माननीय हाई कोर्ट द्वारा और सरकार ने स्वतः लगाने का काम किया। ये उत्तर प्रदेश के बी एड टी टी उच्च प्राथमिक टेट पास भाई बहनों की एक बहुत बड़ी जीत है और इस जीत के साथ साथ हम उत्तर प्रदेश के उन भाई बहनों का बहुत बहुत आभार व्यक्त प्रकट करते हैं जिन्होंने हमारे साथ कंधे से कंधा मिला करके चलने का काम किया है और जूनियर अर्थात senior basic school six to eight में सीधी भर्ती के लिए संघर्ष कर रहे हैं। हम उनका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। जूनियर अर्थात senior basic school six to eight में जो परिषदीय उच्च प्राथमिक विद्यालय हैं, उनमें लगभग इकतालीस हज़ार सीट आज भी उत्तर प्रदेश में वैकेंट है, खाली है। इन पदों पर सरकार सीधे सौ परसेंट प्रमोशन करने के लिए काम चल रहा था। वहीं सरकार के इस गलत तरीके से प्रमोशन करने की वजह के कारण माननीय हाई कोर्ट द्वारा सरकार से एक एक बार नहीं, दो दो तीन तीन बार एफिडेविट मांगा कि आप हमें एफिडेविट में लिख करके दीजिए कि आप जो प्रमोशन कर रहे हैं, आप एन सी टी की गाइडलाइंस 12 नवंबर 2014 की धारा फोर बी का पालन कर रहे हैं अथवा नहीं। अभी सोमवार को माननीय हाई कोर्ट में याचिका संख्या चौंतीस अब्लिक दो हज़ार चौबीस पर बहस करते हुए एक बार फिर माननीय हाई कोर्ट इलाहाबाद की लखनऊ खंडपीठ ने सरकार के सरकारी वकील के माध्यम से इस बात का एफिडेविट मांगा है पुनः कि आप हमें ये बताइए कि पदोन्नति में टेट लागू कर रहे हैं अथवा नहीं। अगर लागू कर रहे हैं तो आधार क्या है। ये उत्तर प्रदेश में एक बहुत बड़ी विसंगति है। मैं उत्तर प्रदेश के उन तमाम भाई बहनों से यही निवेदन करूंगा कि आज उत्तर प्रदेश का बीएड डिग्री धारक जो उच्च प्राथमिक टेट पास है, सरकार जब से मिनिमम क्वालिफिकेशन आया तेईस आठ दो हज़ार दस से, मैं समझता हूँ कि लगभग सात आठ बार सरकार टेट करा चुकी।
एक बार केवल गणित विज्ञान की भर्ती उनतीस हज़ार आई। इसके बाद सरकार गणित विज्ञान की सीधी भर्ती पर भी रोक लगा दिया। सामाजिक विज्ञान, हिंदी, संस्कृत, अंग्रेजी इत्यादि विषयों पर पहले से ही सीधी भर्ती नहीं किए जाने का प्रावधान था। गणित विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, हिंदी, संस्कृत, अंग्रेजी इत्यादि विषयों पर पुनः सीधी भर्ती हो, इसके लिए हमारे नेतृत्व में कल बेसिक शिक्षा नियमावली उन्नीस सौ इक्यासी चैलेंज करने हेतु माननीय हाई कोर्ट इलाहाबाद में याचिका लिखवाने का काम संपन्न हो चुका है। और मुझे उम्मीद है कि यह इसी हफ्ते माननीय हाई कोर्ट में दाखिल होगी। उत्तर प्रदेश में लगभग पाँच से छः लाख भाई बहन टेट उच्च प्राथमिक स्तर उत्तीर्ण हैं। माननीय हाई, क्षमा करिएगा, सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को अगर हम देखें उसमें ये साफ लिखा गया है कि बीएड जो उच्च प्राथमिक टेट पास हैं वो सिक्स टू एट के लिए अप्लीकेबल हैं। तो हम निवेदन आप लोगों से यही करेंगे कि अगर आप लोग उच्च प्राथमिक टेट पास हैं तो आपके लिए परिषदीय उच्च प्राथमिक विद्यालयों में एक बहुत बड़ा सुनहरा अवसर है। लेकिन इसके लिए हमें एकजुट होकर के संघर्ष करना पड़ेगा। बीटीसी और शिक्षा मित्र की तरह हम संघर्ष करेंगे तो हमें हमारा अधिकार मिलेगा। बीटीसी वालों ने संघर्ष किया, शिक्षा मित्रों ने संघर्ष किया, आपको प्राइमरी से बाहर निकलना पड़ा। आप भी संघर्ष करेंगे तो उत्तर प्रदेश सरकार जो गलत तरीके से बीटीसी अभ्यर्थियों का सिक्स टू एट में प्रमोशन कर रही है, वह प्रमोशन रुकेगा और बीएड जो है सिक्स टू एट पे होगा। लेकिन इसके लिए हर किसी को साथ आना पड़ेगा। मैं ab tech चैनल के माध्यम से जो लोग इनसे जुड़े हुए हैं इस चैनल से, हम उन सभी भाई बहनों का तहे दिल से स्वागत, अभिनंदन और वंदन करता हूं और निवेदन करता हूं कि आप लोग साथ आएँ। ये हमारी आपकी हम सब की लड़ाई है।